जोहार, जोहार, जोहारकन में कोरोना के बढ़ते संकरमन को ध्यान में रखते हुए सरकार ने कुछ महत्पूर्ण देने लिए हैं, एस संकरमन का चेन ब्रेक करना नितान तावश्यक है, जहार खंड एक गरीब राज है, हमारी प्राथमिक्ता है जीवन और जेविकात दोनों को सुरक्षित करना एस संदर्म में हमने 22-4-2021 यानि परसों से 29-4-2021 तक स्वास्त सुरक्षा सप्ता का सभी को अनुपालन करने का नेने लिया है, और मुझे पूरा विश्वास है, इस स्वास्त सुरक्षा सप्ता के माध्यम से, हम कोविड-19 के चेन को ब्रेक करने में सफर लोंगे, इस स्वास्त सुरक्षा सप्ता में, जो चीजें बंद होंगी, कुछ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, बाकी आदेश के माध्यम से, सभी को निर्गत किये जाएंगे, सभी जीलों में, सभी पत्रकारों को, सभी मीडिया चैनलों में, आवशक समगरी की दुकानों को छोड़कर, अन्य सभी दुकाने बंद रहेंगे, भारस सरकार, राज सरकार, तथा नीजी छेत्र के चिन्हित कार्यालय को छोड़कर, सभी कार्यालय बंद रहेंगे, किर्सी, उद्योग, निर्मान, एवंखनन कार की गतिविदियां चलती रहेंगे, धार्मी कस्तल खुले रहेंगे, परंतु सरधालूं का उपस्चिती में पर्तिबंद लगी रहेंगी, कोई भी व्यक्ति अनुमति प्राप्त कारियों को छोड़कर, अपने घरों से बाहर नहीं निकलेंगे, पाँच से अधिक व्यक्ति का कहीं भी एकत्रित होना वर्जीत होगा, कोरोना संक्रमन को जन भागीदारी से ही रोका जा सकता है, ये हम सब जानते हैं, और ये आज की समय में ये नितानत आवश्यक है, और मेरा आप से अनुरोध है, तुरे राजवासियों से, इस महामारी को हम अपने राज से धूर बगाएंगे, अपने आस पड़ोस से धूर बगाएंगे, इसके लिए हमें निर्देसों का पालन कड़ाई से करना होगा, खुद भी करना होगा, और औरों को भी प्रेरिद करना होगा, इसलिए सरकार द्वारा निर्देस का पालन, बिल्कुल आप सभी लोगों के सहयोग से ही सफल हो सकता है, इसलिए इस संकर्मन में, सभी लोग की भूमी का सुनिसित हो, यह हमारी सोच है, और इसी संदर में यह निर्देस सरकार ने लिया है, और मुझे उमीद है कि आप सब लोग सुरक्षित रहें, आपके परिवार सुरक्षित रहें, आपके सहयोगी सुरक्षित रहें, और हमारा राज सुरक्षित रहे इसी आसा उमीद के साथ आप सब को मेरी और से पुना बहुत बहुत धन्यवाद जोहार